कहते हैं सोंजार के दिन की अश्ट मी पढ़े और उस दिन अगर पांच बेलपत्र भगवान शिव को समद पे दी जाए तो व्यक्ति जो सोचकार जिस जामना से जिस मनमा चिद्फल खेलिए बेलपत्र चणाता है उसकी वो कामना मात तर तीन महिने में पूरी हो जाए मत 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 एक बात बहुत सुन्दर है ध्यान रखिएगा थुड़ा से कभी अगर मोका लगे सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए क्या पढ़ जाए सोंबार की जम के बुलो जरा अश्टमी या तो सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए या हर महिने शिवरात्री आती है हर महिने आती है या तो सोंबार की अश्टमी पढ़ जाए या फिर सोंबार की शिवरात्री पढ़ जाए हर महिने आती है प्रयास करने, कहीं से देशी गाय का दूद मिल जा, थोड़ा सा दूद देशी गाय का मिल जा, थोड़ा सा दूद, एसी गाय का थोड़ा सा दूद अगर प्राप्तो हो जाए, बेलपत्री के पत्ते से, दूद कटोरी में लेकर, मात्र बेलपत्री के पत्रे से, एक एक बूंद, अगर दूद आप एक बूंद अगर जादा ना मिला हो, एक चम्मज भी अगर आपको दूद देशी गाय का मिल गया हो, और सोंबर की अश्टमी पढ़ जाए, या सोंबर की जमके बोलो शिवरात्री पढ़ जाए उसमें केवल अगर देसी गाय का दूद मिल जाए जर्सी गाय का नहीं हो देसी गाय का दूद मिल जाए बेल पत्री के पत्ते से तुमारे घर के अंदर अगर शिवलिंग है या मंदिर में शिवलिंग है या तुमारे नजदीक में कोई की शिविलिंग है उस पर बूंद बूंद एक एक बूंद अगर शिविलिंग पर दूद समर्पित कर रहे हो श्री शिवाय नमस्तुभ्यम नमस्षिवाय या शडाक्षर मंत्र ओम नमस्षिवाय या मेहनत करना कर्म पुरा करना पड़ाई अच्छी करना और पड़ाई के साथ में अच्छी मेहनत के साथ में देशी गाय का दूद्ध भगवान शंकर को समर्पित करना देशी गाय का दूद्ध दीरे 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 समर्पित करने बावो के साथ समर्पित करने देशी गाय का दूद्ध एक बून समर्पित करें दीरे दीरे समर्पित करें और देशी गाय का दूद जब दीरे-दीरे समर्पित करें बड़े रास्ती से आनंद से दीरे-दीरे जब आप समर्पित करेंगे बेलपत्री वही दूद में सनी हुई बेलपत्र अशुक सुन्दरी वाली जगा पर उस समय पर डंडी का भाग शिवलिंग की और नहीं होना चाहिए उस समय पर डंडी का भाग जहां से पानी बह कर जाता है अशुक सुंदरी की और से वहाँ पर होना चाहिए कारे में सफलता मिलती है शिवत तत्व को धारन अंबार की अश्टमी का मतलब आपको इंदोर की कथा में बताया था जिदिन शंकर और पार्वती के मिलन का दिवस हो और केवल एक माता पार्वती के अकेले मिलन का नहीं चोसट योगनिया तक भगवान शंकर से मिलने के लिए आती है पीला चंदन लगा लेना कितना लगाना है बीच वाल्या पत्ता है उस पर पीला चंदन जब आपको लगे कि मेरा जीवन बहुत कष्टम है अब ये रोग अब ये कष्ट दूर ही नहीं हो रहा अब ये आए दिन अकलीप पर तकलीप बढ़ती जा रही है आए दिन रोग ब पईसा घड़ में बच नहीं रहा पहूत कष्टम है जीवन इसमें लगाओ पीला चंदन बेलपत्री की बीच पत्ट लंगा झाए इन दोनों पत्त के बीच में जो लाल चंदन लगा लीजीए इन दोनों पत्त में गीच विश्नु महेश ये तीन हैं, बोला था, बीच में ये बड़ी पत्ती से लेकर जो दो पत्तियां होती है, इनके बीच में जो जगा बच्ती है, इसमें मापार्वती के चोसट योगनिया, मापार्वती अपनी पून सिधी के साथ में, जितनी भी देवी के सुरूप हैं, वो म ये पूरी डंडी में 33 कोटी देवी देवताओं बिराजमान होते हैं, इस पूरी डंडी की अंदर, तो यो बीच वाली पत्ती है, ये जो बीच वाली पत्ती का जो भाग होता है, इस पत्ती के भाग में शहत का प्रियोग करकर, यहां पीला चंदन, लाल चंदन, लाल चंदन शहत का प्रियोग करकर इसी तरह से पकड़कर ये देल पत्री की जो डंडी है वो अशुक सुंदरी पर जब आप समर्पीत करें तो जहां से जल बहता है उस और पर इस पत्ती को चड़ा कर केवल आपके हिर्दय की बात कहकर देव अधिदेव महादेव से कोई भी शिवजी क जो शिव का मंत्र हो आपके पास में उसको बोलते हुए देव दीदेव महादेयों को धीरे-धीरे जल की धार चड़ाना प्रारम करो जल की धार जब पून होने लगे उसमें थोड़ा जल बचे तब अशुक सुंदरी पर जो तुमने बिल पत्त्त चड़ाईये वहां उस जलधार को चड़ाएं ये प्रयोग आपको केवल सोमबार की अश्टमी पढ़ने पर ही करना है कौन से दिन करेंगे जम के बोली है जरा सोमबार की अश्टमी पढ़ने पर ये प्रयोग करें और जल चड़ाकर बाबा से विंती करकर उसी बेलपत्र को वापिस उठाकर कहीं ज मेरा बाबा तीन महा के अंदर हाथ जरूर पकड़ेगा और आपको दलदल से बाहर निकाज़ेगा। बात और आपसे कहेंगे उतारिएगा जिसके शरीर में सफेद चमडी पढ़ने लगती है चर्म रोग हो जाता है या चेहरे पर आँख के पास में पूरा कालब बना जाता है उसको हमेशा याद रखना है लाल चंदन का लेपन पीपल के पत्ते पर करिए काई पर करना है पीप करकर सोंबार की अश्टिमी के दिन उसको लेपन करकर वापिस निकाल कर शंकर भगवान पर उसका धीरे धीरे तर्कुंड बनाकर लेपन करना प्रारम करें उसके बाद उस चंदन को जो सोंबार की अश्टिमी है तब निकाल कर लिया है और निकाल कर लाकर उसको डबी में लें उस चंदन का प्रयोग चर्म रोब के स्थान पर थोड़ी-थोड़ी मात्रा में करना प्रारम करें पानी के साथ मिलाकर परन्तु उस चंदन को किवल 6-7 दिन में प्रयोग करियेगा जादा नहीं दीरे-दीरे चमडी परन्तु उसको सुंबर के अश्टिमी के दिन सिद् शिवाय नमस्तु भ्याम या ओम नमस्षिवाय या पंचक्षर मंत्र या महामर्त्यूंजे मंत्र जो आपको आता हो शिवजी का जो नाम आपको याद हो उसको बोलकर चड़ा उसको लिया फिर उसको अपने शरीर पर लगाना प्रारम करो उसका फल आपको 15 दिन के अंदर दीरे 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 प्लापते हो ना प्रारम हरहर महादेब ओम नमस्षिवाय कैसे आप शबी लोग असा करती हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे जो भी भाई वैन मेरे चैनल पर नहीं है मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और कमेंड में महादेब का नाम लिखना न कर और से समझे प्रयास कर रहे हैं कता कूग ईपाए हैं जिन उपायों को हम सरल तरीके से बताने का विखना को कर रहे हैं देखेए आप ठंक से समझ लीजिए इस उपाय को ठीक से समझने का प्रयास केजिए कि आपको करना क्या है कि आपको सौंबार की अस्टमी को ही ये उपाय करना है अन्था और किसी दिन नहीं हो सकता है ये उपाय सौंबार की अस्टमी के ही दिन हो सकता है तो आपको जाना है सिमंदर सिमंदर जाना है और आपको लेके जाना है कोई भी साथ चंदन हो पीला हो लाल हो कोई भी चंदन हो आप उस चंदन को लेके सिपजी के मंदर जाना है उस चंदन सिपजी का आपको लेपन करना है लेपन करते वक्त मंतर का जाप अवश्य करें जाप करने के बाद जब आपके 108 वार जाप हो जाएंगी तो उस लेपन को एक डिबबी में भर लेंगे तो आपको आना है घर पर घर पर जिस वेक्ति को परेशानी है चर्म रोग है या सुरीर की अन्य कोई भीमारी है उस पर आपको लेपन करना है ये लेपन मातर आपको साथ या आठ दिन तक करना है जल्दी से जल्दी वो मतलब जो लेप है वो खतम करना है ज्यादा दिन तक नहीं रखना है आपको जी ने जो सकती है इसकी वो ज्यादा दिन तक नहीं रहती है खराब हो जाता है ज्यादा दिन तक रखा हुआ तो जितनी भी डिब्बी में जो आपने लेपन भरा था उस लेपन को साथे आट दिन तक भरे आप उसको लगा दीजिए देगे आप इस लेपन को लगा देते हैं तो व्यक्ति जल्दी से जल्दी सही हो जाएगा 15 दिन के अंदर व्यक्ति बिल्कुल ठेख हो जाएगा अगर थोड़ा बहुत भी रह जाता है उसके सरीर पर चाम रोग तो फिर से आप इस उपाय को कर सकते हैं और सौंबार के अस्टमी के दिन ही कर सकते हैं वह व्यक्ति बिल्कुल अवश्य ही सही होगा सिप्राण के उपाय ही बताने का हम प्रयास कर रहे हैं आपको सरील तरीके से पंडित प वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जो भी हमारे वीडियो को देखते हैं कमेंट में अवश्य हरर महादेव अवश्य लिख देगे आप पर महादेव की करपावनी रहेगी आपके हर मनो कामना पूर्ण होगी जो भी आपके इच्छा हैं सारी मनो कामना पूर्ण हो लेना ताकि ऐसे ही वीडियो की जानकरी आपको मिलती रहें आपके सारे दुख दर दूर होते रहें हर हर महादे उम्नवाश्यवाई